एक बार की बात है एक छोटी सी मचली थी जिसका नाम था मंगली मचली मंगली मचली बाकी मचलीयों से थोड़ी अलग थी वह हमेशा बड़े सपने देखा करती थी उसका सबसे बड़ा सपना था सोने का तालाब उसने सुना था कि कहीं दूर एक ऐसा तालाब है जिसमें पानी नहीं बलकि सोना बहता है एक दिन मंगली ने ठान लिया कि वह उस सोने के तालाब को ढूंडेगी उसने अपनी मा से कहा मा मैं सोने के तालाब को ढूंडने जा रही हूं मा ने कहा पर बेटा वह तालाब सिर्फ एक कहानी है मंगली मचली ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया अगर मैं कोशिश नहीं करूँगी तो कभी पता नहीं चलेगा मंगली ने अपनी यात्रा शुरू की रास्ते में उसने बड़े बड़े शार्क देखे जिन्होंने उसे डराने की कोशिश की पर मंगली ने हिम्बत नहीं हारी उसने अपनी तेजी और समझदारी से उन सभी को चक्मा दिया फिर उसे एक बहुत बड़ा जाल दिखाई दिया जाल में कई मचलिया फंसी हुई थी मंगली मचली ने अपनी छोटी सी चोंच से जाल को काट दिया और बाकी मचलियों को आजाद कर दिया सब ने उसे धन्यवाद दिया और कहा मंगली तुम सच में बहुत बहादुर हो आखिरकार एक दिन मंगली एक चमचमाते तालाब के पास पहुँची वह तालाब सच में सोने का था, मंगली की आँखें खुशी से चमक उठी, लेकिन तभी उसे एहसास हुआ कि यह सोने का तालाब देखने में सुंदर है, पर इसमें न तैरने की जगह है, न पीने का पानी मंगली मचली ने सोचा, मुझे अपना असली खजाना मिल गया है, मेरा साहस और वो दोस्त जो मैंने रास्ते में बनाए मंगली मचली ने खुशी खुशी वापस अपने तालाब का रुख किया, उसने बाकी मचलीयों को बताया, खुशी सिर्फ सोना या चांदी नहीं होती असली खुशी तो कुछ भी उल्टी सुल्टी कहानी की वीडियो बना कर वीडियो यूट्यूब में डाल कर अपने दोस्तों का भेजा फ्राई करने में है, फिर चाहे एक छोटी मचली को वांडरलस्ट बना कर एक तालाब से दूसरे तालाब ट्रैवल करवालो, सोने की ता कैसी लगी ये कहानी? कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं